Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, अगर Engine के अंदर Engine Oil के रनिंग के दौरान अगर Engine Oil की मुलाकात Spark Plug से हो जाए, आपने अपने Bike या Scooter के Spark Plug को चेक किया और अगर आपको Spark Plug में Engine Oil, जिसे बहुत से लोग मोबिल कहते हैं, अगर वो लगा हुआ मिल जाए तो आप समझ लो कि आपके Bike या Scooter के Engine के अंदर में प्रॉब्लम है और उस एक प्रॉब्लम की वजह से आपको आपके Bike या Scooter से बहुत तरह के अलग अलग प्रॉब्लम फेस करने पड़ सकते हैं। तो देखो, सारे प्रॉब्लम्स के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको तीन ऐसे रीजन बताता हूं जिसके वजह से जो Engine Oil है वो अपने रास्ते को भटकते हुए Spark Plug तक पहुंच जाता है। तो आगे इस वीडियो को पूरा देखें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। चलिए पहला रीज़न मैं आपको बताता हूँ। देखो, ये जो असेंबली यहाँ से सब कुछ क्लियर होने वाला है। ऊपर में आप देख रहे हो सिलेंडर हेड, नीचे में आप देख सकते हो यहाँ पे आपको सिलेंडर ब्लॉक दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये असेंबली बहुत इंपॉर्टेंट आज के टॉपिक को समझने में, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है पिस्टन, ये है कनेक्टिंग रॉड और ये है क्रैंक शाफ्ट। और यहाँ पर आप क्लोज आके देखोगे तो आप देख सकते हो कि ये जो आपको तीन दिखाई दे रहे हैं रिंग, ये है पिस्टन रिंग। अब मैं आपको समझाता हूँ मेन बात कि हमारा जो Spark Plug है वो कहाँ पे लगा हुआ होता है। तो ये है सिलेंडर हेड, ये आप यहाँ पे देख रहे हो Spark Plug लगा हुआ है। यहाँ पे मैं आपको नीचे दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप गौर करके देखोगे तो यहाँ पे आपको Spark Plug का टिप दिखाई दे रहा है, ठीक है। हालांकि ये जो हमारा Engine का सिलेंडर हेड है यहाँ पे दो Spark Plug को यूज़ किया गया है। तो ये दूसरा Spark Plug है वो यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे लगा के दिखा देता हूँ, ठीक है। ये यहाँ पे कुछ लग गया है। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, तो दूसरे का जो टिप है वो अच्छी तरह मैं एडजस्ट करूँगा तो दूसरे का टिप यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे दो Spark Plug को यूज़ किया गया है। मैं फिलहाल इसे बाहर निकाल लेता हूँ। अब देखो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको समझाता हूँ जहाँ पे सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। तो देखो होता ये है कि इसे हटा देता हूँ नीचे, इसे ले लेता हूँ ऊपर, ठीक है। ये है हमारा सिलेंडर ब्लॉक। अब देखो फ्रेंड, बात ये है कि जब हम अपने Engine को स्टार्ट करते हैं Bike या Scooter के, उस टाइम पे बेसिकली होता ये है कि ये जो हमारा पिस्टन है वो कुछ इस तरह से, ये जो है इसके अंदर में, ठीक है, मैं आपको नीचे से दिखाता हूँ। ये जो पिस्टन है ये इसके अंदर में सिलेंडर ब्लॉक का जो कंबशन चैम्बर है, इस कंबशन चैम्बर के अंदर में इस ये जो पिस्टन है इसका up down up down movement होता है। लेकिन जो हमारा Engine Oil, जिसे बहुत से लोग मोबिल कहते हैं, उसका सीन ये आ जाता है कि Engine Oil नीचे के पोर्शन में होता है, जो कि crank shaft, connecting rod, piston इन सबको लुब्रिकेट करते रहता है। ऊपर नीचे तो आते रहता है, लेकिन यहाँ पे रोल सामने आ जाता है पिस्टन रिंग का। यहाँ पे जो पिस्टन रिंग देख रहे हो, इस पिस्टन रिंग की वजह से ये हो जाता है कि ये जो हमारा, आप इधर देखो, ठीक है, यहाँ पे आप देखो, उस पिस्टन रिंग की वजह से ये हो जा रहा है कि ये जो हमारा कंबशन चैम्बर है पूरी तरह से सील हो जा रहा है। यानी कि जब इसका मूवमेंट हो रहा है उस टाइम पे नीचे से कोई भी Engine Oil, थोड़ा भी Engine Oil यहाँ पे कंबशन चैम्बर के अंदर में नहीं आता है और ये पॉसिबल हो पाता है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये पॉसिबल हो पाता है इस पिस्टन रिंग के सीलिंग के वजह से। लेकिन जब कभी ऐसा हो जाए कि ओवर the time जो पिस्टन रिंग है ये डैमेज हो जाए, ये वेयर आउट हो जाए, ये घिस जाए, क्लोज करके मैं दिखाना चाहूँगा कि अगर ये जो घिस जाता है पिस्टन रिंग तो होता क्या है कि यहाँ पे जो सीलिंग बन रहा है वो सीलिंग ब्रेक हो जाता है। और उस टाइम पे जब आप अपने Bike या Scooter को चलाते हो तो नीचे से Spark Plug ये जो कंबशन चैम्बर है इसके अंदर में आ जाता है। और जब यहाँ पे आ जाता है, चूंकि ये आपस में इस तरह से मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, चूंकि ये आपस में अटैच होते हैं तो अगर जो हमारा Engine ऑयल है वो यहाँ पे पहुंचेगा तो ऑब्वियस सी बात है वो यहाँ पे जो पिस्टन सॉरी जो हमारा Spark Plug का जो टिप है तो इससे भी ऑयल अप कर देता है। और इस वजह से आप चेक करते हो तो आप देखते हो कि Spark Plug में आपको यहाँ पे टिप में आपको Engine ऑयल देखने को मिलता है। तो ये है पहला रीज़न, अगर ये जो हमारा पिस्टन रिंग वेयर आउट होगा, डैमेज होगा, ये ख़राब होगा तो यहाँ पे आपको ऑयल देखने को मिल जाता है। फ्रेंड्स, टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत सारे लोग हर दिन बहुत ही लॉन्ग राइड करते हैं। ऐसे में लगातार हेलमेट पहनने की वजह से या वैसे भी इन जनरल न्यूट्रिशन की कमी की वजह से आज के टाइम पे बहुत सारे लोग जो हेयर फॉल का शिकायत है वो झेल रहे हैं, वो प्रॉब्लम को झेल रहे हैं। मैं खुद भी इससे रिलेट करता हूँ। तो मैं आपको एक ब्रांड के बारे में बताना चाहूँगा जो कि है मैन मैटर्स। ये एक प्रोडक्ट लेकर आए हैं जो कि है नरिश हेयर गमीज, जहां पे company yummy chewable gummies provide कर रही है और इसके अंदर वो न्यूट्रिशनल वैल्यूज अवेलेबल है जिनके आपके बालों को जरूरत होती है, जैसे कि बायोटिन, जिंक, मल्टीविटामिन्स। यहाँ पे आपको विटामिन ए, सी और ई मिल जाता है। और ये जो विटामिन्स वगैरह है ये आपके हेयर और बियर्ड का जो ग्रोथ है उसे इंक्रीज करते हैं, साथ ही आपके बालों को थिक और स्ट्रॉन्ग भी बनाते हैं। ये hair gummies 100% vegetarian, natural, sugar free, gluten and gluten free है। साथ ही बिना किसी साइड इफेक्ट के ये हेयर गमीज कंप्लीटली सेफ भी है। फ्रेंड्स, जस्ट एक गमी खाने से आपको इतना बायोटिन मिल जाता है जो कि 20 अंडे खाने से मिलता है, इतना जिंक मिल जाता है जो कि 20 काजू खाने से मिलता है, इतना विटामिन ए मिल जाता है जो कि आधे गिलास गाजर का जूस पीने से मिलता है, इतना विटामिन सी मिल जाता है जो कि आधे गिलास संतरे का जूस पीने से मिलता है, और आपको इतना विटामिन ई भी मिल जाता है जो कि 20 बादाम खाने से मिलता है। डेली आपको जस्ट एक गमी खाना और बेस्ट रिजल्ट के लिए आपको कम से कम 2 से लेकर 3 महीने तक का वेट करना है। साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा मैन मैटर एक डिजिटल हेल्थ क्लिनिक है जो कि इंडिया का एक लौता होलिस्टिक मैन वेलनेस प्लेटफॉर्म है, जहां से कॉन्फिडेंसली आप जो मैन रिलेटेड इशू होते हैं, चाहे हेयर, स्किन, हेल्थ, स्लीपिंग और भी जितने भी इशू होते हैं, इनका आपको फ्री डॉक्टर कंसल्टेशन भी मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चाहो तो आप फ्री कंसल्टेशन भी यहाँ पे ले सकते हो और जो गमीज है इन्हें भी ऑर्डर कर सकते हो। अब फ्रेंड्स, Spark Plug में Engine ऑयल अगर मिलता है तो दूसरा वजह होता है, मैं आपको दिखाता हूं, जो सिलेंडर हेड में आपको जो वाल्व्स दिखाई दे रहे हैं, इंटेक वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व। देखो नीचे में आप देखो, यहाँ पे आप देखोगे आपको दो वाल्व दिखाई दे रहे हैं, इंटेक वाल्व और जो छोटा वाला है ये है एग्जॉस्ट वाल्व। होता यह है कि जब इंटेक वाल्व खुलता है उस टाइम पे ये जो हमारे सिलेंडर बॉक्स, यहाँ जो कंबशन चैम्बर है इसके अंदर में हवा और पेट्रोल आता है और जब वो जल जाता है, कंबशन प्रोसेस हो जाता है, तो फिर जो एग्जॉस्ट वाल्व है ये ओपन होता है, जिससे कि एग्जॉस्ट गैसेस जो धुआं है वो बाहर निकल जाता है। ये इस तरह से काम करता है। लेकिन अगर ऐसा सिचुएशन आ जाए कि यहाँ पर आप जो देख रहे हो ये वाल्व, ठीक है, अगर ये वाल्व डैमेज हो जाए, ठीक है, इसका जो सीलिंग है वो ब्रेक हो जाए, तो यहाँ से भी चांसेस होता है कि जो कंबशन चैम्बर यहाँ पर देख रहे हो आप, इसके अंदर में ऑयल जाएगा। और अगर कंबशन चैम्बर के अंदर में Engine Oil जाएगा तो ऑब्वियस बात है, जैसे कि मैंने आपको पहले रीजन में बताया, तो फिर यहाँ पे आपको जो टिप है या इस पोर्शन में आपको Engine Oil मिल जाता है। तो दूसरा रीजन होता है ये जो वाल्व्स, अगर ये डैमेज होंगे, इनमें प्रॉब्लम होगा, इनका सीलिंग ब्रेक होगा, तो भी जो हमारे Spark Plug है वो ऑयल्ड अप हो जाते हैं। फ्रेंड्स, जो तीसरा रीज़न है वो है Engine Oil क्वालिटी। देखिए कई बार क्या होता है कि ओवर the time जो Engine Oil है उसकी जो विस्कोसिटी है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। आसान लफ्ज़ों में कहना हो तो जो Engine Oil है वो बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है, और अगर Engine Oil की क्वालिटी बहुत ज़्यादा ख़राब हो, वो बहुत ज़्यादा पतला हो, तो जो हमारे पिस्टन रिंग है अगर वो सही हो, उसमें डैमेज नहीं हो, वो सही से काम कर रहा है, वो सही से सीलिंग प्रोवाइड कर रहा है, फिर भी कुछ कुछ केसेस में चांसेस होता है कि वो पतला Engine Oil जो सीलिंग है उसे ब्रेक करते हुए जो कंबशन चैम्बर है उसके अंदर में पहुंच जाता है और वो Spark Plug से मिल जाता है। तो आपको Engine Oil की जो क्वालिटी अपने Bike या Scooter में उसे भी चेक कर लेना चाहिए अगर आपको इसके साथ Engine Oil मिलता है। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि प्रॉब्लम्स क्या-क्या आ सकते हैं। तो जैसे ही Engine Oil कंबशन चैम्बर के अंदर में जाता है, वो हवा और पेट्रोल का जो मिश्रण है, जो एयर फ्यूल का रेशियो, उससे मिल जाता है। कंबशन स्ट्रोक के टाइम पे वो वहाँ पे जल जाता है और साथ ही वो Spark Plug तक भी पहुंच जाता है। तो देखो, एक तो आपको अपने Bike या Scooter के Engine को स्टार्ट करने में प्रॉब्लम आएगा, स्टार्ट करने में दिक्कत आएगा। अगर स्टार्ट हो जाए तो आपको Engine से रैटलिंग का नॉइज, बहुत तेज आवाज आएगा, Engine में ओवर हीटिंग का शिकायत आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो कंबशन स्ट्रोक है वो सही से नहीं हो पाएगा, सही से Engine Power प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा। इस वजह से क्या होगा कि जो आप एक्सेलरेशन लोगे उसके अकॉर्डिंग आपको आपके Bike या Scooter से Speed नहीं मिलेगा, एक्सेलरेशन नहीं मिलेगा, Power ड्रॉप होगा, Engine जो है वो मिस फायर करेगा। कई बार क्या होगा कि जो हमारा टिप है यहाँ पे जब Engine Oil आ जाता है तो उससे क्या होता है कि यहाँ पे एक लेयर बन जाता है इन इलेक्ट्रोड्स में, जिसके वजह से जिस टाइम पे Spark Plug से स्पार्क यानी चिंगारी को निकलना चाहिए वो कई बार मिस हो जाता है, जिसके वजह से Engine के अंदर में पावर स्ट्रोक मिस हो जाता है, तो मिस फायर का भी शिकायत देखने को मिलेगा। हो सकता है कि आपको आपके Bike या Scooter का जो साइलेंसर है वहां से आपको सफेद धुआं निकलते हुए दिखाई दे। एक और जरूरी चीज, अगर Engine Oil मिक्स हो जाता है, कंबशन चैम्बर के अंदर चला जाता है, तो जो माइलेज है वो बहुत हद तक ड्रॉप हो जाता है। आपके Bike या Scooter का आप देखोगे कि एकदम से माइलेज ड्रॉप देखने को मिलेगा। तो ये छोटा मोटा प्रॉब्लम नहीं है। अगर Spark Plug में आपको चेक किया आपने और वहां पे Engine Oil दिखाई दे तो आप इस प्रॉब्लम को जरूर से दूर कर ले, ताकि आपको आपके Bike के या Scooter के जो Engine है वहां से सही परफॉर्मेंस, सही माइलेज, ये सब कुछ सही मिल सके। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.